हेलो बच्चों, आइए इसको सॉल्व करते हैं जो हमसे ये बोल रहा है कि एक ग्राम तुल्यांक H2 का एनटीपी पर आयतन कितना होगा। तो आजकल बच्चों एनटीपी और STP दोनों सेम चीज़ हमारे पास हो गई है है ना, उसमें आपको बहुत कंफ्यूज नहीं होना है। तो आप इसको कैसे सॉल्व करोगे? देखो सीधा सीधा तरीका है, आप समझो कि हमारे पास जो ग्राम तुल्यांक होता है, तो ग्राम तुल्यांक आपके पास बच्चों हमारे पास क्या होता है, वो आपके पास होता है भार, और भार डिवाइड बाय आपके पास बच्चों हमारे पास क्या होता है, तुल्यांकी भार। तुल्यांकी भार ये आपके पास हमारे पास होता है ऐसा। अब एक ग्राम उसने बोला है एक, तो आप यहाँ से बच्चों भार निकाल सकते हो, और तुल्यांकी भार S two, S two का तुल्यांकी भार बच्चों आपके पास एक होगा। तो यहाँ से मुझे ये समझ में आ गया कि भार मेरे पास बच्चों आपके पास एक ग्राम होगा। अब तुल्यांकी भार H2 का क्यों होगा, क्योंकि तुल्यांकी भार हम लोग कैसे निकालते हैं बच्चों, H2 का मोलर भार दो है और इसका एक्चुअल में एन फैक्टर भी दो आएगा, क्योंकि यहाँ पे दो एच है ना, एक एच का एक, एक एच का दो, तो ये आपके पास एक रहने वाला, तो भार आपके पास एक ग्राम आ गया। अब मान लो आपको आयतन निकालना है तो कैसे निकालोगे? अगर किसी भी चीज़ का अगर आपको आयतन निकालना है तो हम नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला पढ़कर आ चुके हैं। देखो आपने ऐसा पढ़ा है कि number of mole is equal to क्या होता है बच्चों, जब कभी भी आयतन की बात होती है तो आप लेते हो आयतन और उसको डिवाइड बाय करते हो 22.4 लीटर से। देखो बच्चों अगर आपको चीज़ें समझ में आती है, मैं काफ़ी डिटेल में वीडियो बनाने की कोशिश करता हूँ, अगर आपको एक एक चीज़ समझ में आ रही है तो आप कमेंट में उसको मेंशन कर दिया करो। कोई चीज़ है जो आपको समझ में नहीं आ रही तो वो भी आप बता दिया करो, अगले वीडियो में उसको इंप्रूव करने की कोशिश की जाएगी। पर मेहनत बच्चों आपको करना पड़ेगा, एग्जाम आपको देना है तो क्वेश्चन से फाइट मारो। आप जब कभी भी क्वेश्चन को ट्राई करते हो तो इस पर्पज़ से ट्राई किया करो कि मुझे क्वेश्चन में सीखना है, इसलिए नहीं कि मेरे से बन जाएगा। आप क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले अपने दिमाग में हमेशा ये सीखा करो, सोचा करो कि मुझे इस क्वेश्चन से कुछ ना कुछ सीखना है। बन जाएगा तो अच्छी चीज़ है, नहीं बनेगा तो भी आपको ध्यान रखना है कि मुझे कुछ ना कुछ तो मैं सीख के निकला ही हूँ ना। तो आयतन, तो आप यही क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो आपके पास ये number of mole into twenty two point four आपके पास आ जाएगा। तो नंबर ऑफ मोल आपके पास कैसे निकालोगे, तो वहाँ पर गिवन है भार डिवाइड बाय मोलर भार, एच टू का आपके पास दो होगा इंटू ट्वेंटी टू पॉइंट फोर कर देते थे, ये कितना होता, कैंसिल होकर इलेवन पॉइंट टू आ जाता। ऑप्शन नंबर बी हमारे पास क्वेश्चन का सही जवाब हो जाता। तो आई होप आपको ये चीज़ समझ में आई होगी बच्चों। इस क्वेश्चन का सही जवाब बच्चों आपके पास ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। Thank you.